नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के समक्ष महालक्ष्मी व्रत की कथा प्रस्तुत कर रही हूँ। महालक्ष्मी व्रत या गजलक्ष्मी व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। इस दिन माँ लक्ष्मी की विशेष प्रकार से पूजा की जाती है और पूजा के समय व्रत कथा को पढ़ना अथवा श्रवण करना अत्यंत आवश्यक होता है। आज मैं आप सभी के समक्ष महालक्ष्मी व्रत की दो कथाएं सुना रही हूँ, जिसमें से पहली कथा महाभारत के समय की है, जो इस प्रकार है। एक समय महर्षि श्री वेद व्यास जी हस्तिनापुर में पधारे। उनके आगमन का समाचार सुनकर महाराज धृतराष्ट्र उनको आदर सहित राजमहल में ले गए। महर्षि वेदव्यास जी को स्वर्ण सिंहासन पर बैठाकर उनका पूजन किया गया। पूजन के पश्चात माता कुंती तथा गांधारी ने हाथ जोड़कर महर्षि से पूछा, हे महर्षि, आप त्रिकालदर्शी हैं। आपसे हमारी प्रार्थना है कि आप हमें कोई ऐसा व्रत तथा पूजन बताएं जिससे हमारे राज्य तथा परिवार में धन धान्य सुख संपत्ति का वास रहे। इतना सुनकर श्री वेद व्यास जी कहने लगे, हम एक ऐसे व्रत व पूजन का वर्णन कर रहे हैं जिससे सदा लक्ष्मी जी का निवास होकर सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। यह श्री महालक्ष्मी जी का व्रत है। इसे गज लक्ष्मी व्रत भी कहा जाता है, जिसे प्रतिवर्ष भाद्र शुक्ल अष्टमी से लेकर आश्विन कृष्ण अष्टमी तक विधि पूर्वक किया जाता है। इस पर माता कुंती और गांधारी जी ने कहा, हे महामुनि, इस व्रत की विधि हमें विस्तार पूर्वक बताने की कृपा करें। तब व्यास जी बोले, हे देवी, यह व्रत भाद्र शुक्ल अष्टमी से आरंभ किया जाता है। इस दिन स्नान करके सोलह सूत के धागों का एक डोरा बनाएं, उसमें सोलह गांठ लगाएं और उसे हल्दी से पीला करें। प्रतिदिन सोलह दूब व सोलह गेहूं के दाने डोरे को चढ़ाएं। आश्विन कृष्ण अष्टमी के दिन व्रत रखकर मिट्टी के हाथी पर श्री महालक्ष्मी जी की प्रतिमा स्थापित करके उसका विधि पूर्वक पूजन करें। पूजन करते समय चंदन, तालपत्र, पुष्पमाला, अक्षत, दूर्वा, लाल सूत, सुपारी, नारियल तथा मिष्ठान को सोलह सोलह की संख्या में रखें। फिर यह सामग्री महालक्ष्मी जी को अर्पित करें और कहें, क्षीरोदार्णव संभूता लक्ष्मीश्चंद्र सहोदरा व्रतेनानेन संतुष्टा भवताद विष्णु वल्लभा, अर्थात क्षीर सागर से प्रकट हुई लक्ष्मी, चंद्रमा की सहोदर भगिनी श्री विष्णु वल्लभा महालक्ष्मी इस व्रत से संतुष्ट हों। इसके बाद चार ब्राह्मण और सोलह ब्राह्मणियों को भोजन करवाकर और दक्षिणा देकर विदा करें। उनके जाने के बाद स्वयं भोजन करें। इस प्रकार श्रद्धा भक्ति सहित महालक्ष्मी जी का व्रत और पूजन करके आप लोगों की राज्य लक्ष्मी में सदा अभिवृद्धि होती रहेगी। व्रत का विधान बताकर श्री वेद व्यास जी अपने आश्रम की ओर प्रस्थान कर गए। महर्षि वेद व्यास जी के जाने के बाद भाद्रपद शुक्ल अष्टमी से गांधारी तथा कुंती ने अपने अपने महलों में नगर की स्त्रियों के साथ व्रत को आरंभ किया। इस प्रकार पंद्रह दिन बीत गए। सोलहवें दिन आश्विन कृष्ण अष्टमी के दिन गांधारी ने नगर की सभी प्रतिष्ठित महिलाओं को पूजन के लिए अपने महल में बुलवा लिया। माता कुंती के यहाँ कोई भी महिला पूजन के लिए नहीं आई। साथ ही माता कुंती को गांधारी ने भी नहीं बुलाया। ऐसा करने से माता कुंती ने अपना बड़ा अपमान समझा। उन्होंने पूजन की कोई तैयारी नहीं की और उदास होकर बैठ गई। जब पांचों पांडव युधिष्ठिर, अर्जुन, भीम, नकुल व सहदेव महल में आए तो कुंती को उदास देखकर सबने पूछा, हे माता, आप इस प्रकार उदास क्यों हैं? आपने पूजन की तैयारी क्यों नहीं की? तब माता कुंती ने कहा, हे पुत्रो, आज महालक्ष्मी जी के व्रत का उत्सव गांधारी के महल में मनाया जा रहा है। उन्होंने नगर की समस्त प्रतिष्ठित महिलाओं को बुला लिया और उसके सौ पुत्रों ने मिट्टी का एक विशाल हाथी बनाया है, जिस कारण सभी महिलाएं उस बड़े हाथी का पूजन करने के लिए गांधारी के यहाँ चली गई, लेकिन मेरे यहाँ नहीं आई। यह सुनकर अर्जुन ने कहा, हे माता, आप परेशान मत हो, आप पूजन की तैयारी करें और नगर में ढिंढोरा पिटवा दें कि हमारे यहाँ स्वर्ग से ऐरावत हाथी की पूजा होगी। अर्जुन के कहे अनुसार माता कुंती ने नगर में ढिंढोरा पिटवा दिया और पूजा की विशाल तैयारी होने लगी। तब अर्जुन ने बाण के द्वारा स्वर्ग से ऐरावत हाथी को बुला लिया। इधर सारे नगर में शोर मच गया। कुंती के महल में स्वर्ग से इंद्र का ऐरावत हाथी पृथ्वी पर उतारकर पूजा जाएगा। समाचार सुनकर नगर के सभी नर नारी, बालक एवं वृद्धजन कुंती के महल में एकत्रित होने लगे। उधर गांधारी के महल में भी हलचल मच गई। वहां एकत्रित हुई सभी महिलाएं अपनी अपनी थालियां लेकर कुंती के महल की ओर चल पड़ी।
देखते ही देखते कुंती का सारा महल ठसाठस भर गया। माता कुंती ने ऐरावत को खड़ा करने के लिए अनेक रंगों के चौक पुरवाकर नवीन रेशमी वस्त्र बिछवा दिए। नगरवासी स्वागत की तैयारी में फूलमाला, अबीर, गुलाल, केसर हाथों में लेकर पंक्तिबद्ध खड़े हो गए। जब स्वर्ग से ऐरावत हाथी पृथ्वी पर उतरने लगा तो उसके आभूषणों की ध्वनि चारों ओर गूंजने लगी। ऐरावत के दर्शन होते ही जय जयकार के नारे लगने लगे। सायकाल के समय इंद्र का भेजा हुआ हाथी ऐरावत माता कुंती के भवन के चौक में उतर आया। तब सब नर नारियों ने पुष्पमाला, अबीर, गुलाल, केसर आदि सभी सुगंधित पदार्थ चढ़ाकर उसका स्वागत किया। राज्य पुरोहित द्वारा ऐरावत पर महालक्ष्मी जी की मूर्ति स्थापित करके वेद मंत्रोच्चारण द्वारा पूजन किया गया। नगरवासियों ने भी महालक्ष्मी जी का पूजन किया। फिर अनेक प्रकार के पकवान लेकर ऐरावत हाथी को खिलाए गए और यमुना का जल उसे पिलाया गया। उसके बाद राज्य पुरोहित जी ने महालक्ष्मी जी का पूजन किया। उसके बाद महिलाओं ने सोलह गांठों वाला डोरा महालक्ष्मी जी को चढ़ाकर अपने अपने हाथों में बांध लिया। ब्राह्मणों को भोजन करवाया गया। दक्षिणा के रूप में स्वर्ण आभूषण और वस्त्र आदि दिए गए। उसके पश्चात महिलाओं ने मिलकर मधुर संगीत और लहरियों के साथ भजन कीर्तन कर संपूर्ण रात्रि महालक्ष्मी जी का जागरण किया। दूसरे दिन प्रातः राज्य पुरोहित द्वारा वेद मंत्रोच्चारण के साथ जलाशय में महालक्ष्मी जी की मूर्ति का विसर्जन किया गया। फिर ऐरावत हाथी को विदा करके इंद्रलोक में वापस भेज दिया गया। इस प्रकार माता कुंती तथा नगर की अन्य महिलाओं ने महालक्ष्मी जी का विधि पूर्वक व्रत और पूजन किया। जो भी स्त्रियां महालक्ष्मी जी का विधि पूर्वक व्रत एवं पूजन करती हैं, उनके घर धन धान्य और सुख समृद्धि से पूर्ण रहते हैं तथा उनके घर में महालक्ष्मी जी सदा निवास करती हैं। पौराणिक मान्यता है कि इस व्रत की कहानी को सोलह बार कहा जाता है और पूजन की सामग्री भी सोलह बार ही चढ़ाई जाती है। आइए अब शुरू करते हैं महालक्ष्मी जी की दूसरी कथा। एक बार एक गांव में गरीब ब्राह्मण रहता था। वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। एक दिन उसकी भक्ति से खुश होकर भगवान विष्णु ने उसे दर्शन दिए और मन वांछित वरदान मांगने को कहा। ब्राह्मण ने कहा, हे विष्णु भगवान, मेरी एक ही इच्छा है कि मेरे घर में सदैव लक्ष्मी का वास रहे। इस इच्छा को जानने के बाद विष्णु जी ने कहा कि उसे लक्ष्मी तो प्राप्त हो सकती है, लेकिन उसके लिए थोड़ा यत्न करना होगा। तब ब्राह्मण बोला, कैसा यत्न प्रभु? भगवान विष्णु ने कहा कि मंदिर के सामने प्रतिदिन एक स्त्री आती है।
और वहां आकर उपले पातती है। तुम बस उन्हें अपने घर आने का निमंत्रण देना। वह स्त्री कोई साधारण स्त्री नहीं है, स्वयं देवी लक्ष्मी है। अगर वह स्त्री तुम्हारे घर आती है तो तुम्हारा घर धन धान्य से भर जाएगा। इतना कहकर भगवान विष्णु अदृश्य हो गए। अगले दिन सुबह चार बजे ब्राह्मण मंदिर के सामने बैठ गया और जब धन की देवी माँ लक्ष्मी उपले पाथने आई तो ब्राह्मण ने उन्हें अपने घर आने का निवेदन किया। ब्राह्मण के वक्तव्य को सुनकर महालक्ष्मी जी समझ गई कि यह सब विष्णु जी का किया धरा है। माता लक्ष्मी ने ब्राह्मण से कहा कि तुम 16 दिन तक महालक्ष्मी व्रत को विधि पूर्वक करो और रात को चंद्रमा को अर्घ दो तो मैं तुम्हारे घर आऊंगी। देवी के कहे अनुसार ब्राह्मण ने देवी का व्रत एवं पूजन किया और उत्तर दिशा की ओर मुख करके माँ लक्ष्मी जी को पुकारा। अपने वचन को पूरा करने के लिए धन की देवी प्रकट हो गई और उन्होंने गरीब ब्राह्मण के हर कष्ट को दूर किया और उसके घर को धन धान्य और सुख संपत्ति से भर दिया। हे माँ लक्ष्मी, जैसे आपने गरीब ब्राह्मण पर कृपा की, वैसे ही अपनी कृपा हम सब पर सदैव बनाए रखना। जय माँ लक्ष्मी। इस प्रकार महालक्ष्मी व्रत की दोनों कथाएं पूर्ण हुई। कहानी सुनने वालों का भी भला और सुनाने वालों का भी भला। जय माँ लक्ष्मी। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलें। आप सभी का हार्दिक धन्यवाद।